हेलो बच्चो, एजुकेशनल एरा में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम इस बड़े से नंबर का स्क्वाइर रोट निकालने जा रहे है और यह जो नंबर है यह है 12769 तो चल यह शुरू करते हैं और देखते हैं किसी भी नंबर का स्क्वाइर रोट हम लॉंग डिविजन मेठ़ड से किस तरह निकालते हैं तो सबसे पहले हमें उस नंबर को इस तरह से लिख लेना होता है 12769 अब हम इसे राइट साइड से दो दो के पेर में रखेंगे जैसे 6-9 का एक पेर 2-7 का एक पेर 1 जो है as it is रह गया तो हम क्या करेंगे बच्चो हमें स्क्वाइर नंबर चाहिए जो 1 के बड़ाबर हो तो हम सबको पता है 1 का स्क्वाइर 1 होता है तो हमें वही लेना है सबसे पहले 1 into 1 that is 1 अब हम इसे करेंगे subtract तो 1-1 0 next हमें पेर में नंबर लेना है normal division में हम क्या करते है single digit लेते है बट यहाँ पे हमें single digit नहीं लेकर के पेर में नंबर को लेना होता है 27 और यहाँ पर 1 और 1 1 को 1 से हमने multiply किया था तो वो दोनों यहाँ आड होके 2 आ जाएगा अब यहाँ पर एक नंबर हमें चाहिए बच्चो जिसको हम उसी नंबर से multiply करेंगे तो 27 से छोटा होना चाहिए तो यह भी बच्चो 1 ही आएगा 21 into 1 that is 1 अब इसे हम करेंगे subtract तो हमें मिलेगा 6 अब next जो पेर है उसे copy कर लेंगे जो कि है 69 और यहाँ पर फिर से 1 हम add कर लेंगे तो हमारे पास में आ गया 22 अब यहाँ पर हमें एक नंबर लेना है जो कि हम उसी से multiply करेंगे इस त्री डिजिट नंबर को तो 669 आना चाहिए तो आएए देखते हैं तो 223 लेकर के देखते हैं इन्टू 3 तो हमें मिल गया बच्चो 669 तो 223 multiply by 3 that is 669 और इसे हम subtract कर देते हैं और हमारे पास में कोई भी remainder नहीं बचा है तो हमें 12769 का square root जो है वो मिल चुका है जो है 113 अब इसे हम इस तरह से लिखेंगे square root of 1, 2, 7, 6, 9 that is 113 ठीक इसी तरह से हम किसी भी number का square root calculate कर सकते हैं long division method से that's all for today in this video thank you so much for watching please do subscribe to educational era thank you